Hello guys, welcome to my channel A armotivation. चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। हम पार्ट टू बूढ़ी काकी का लेकर आ चुके हैं, तो चलो शुरू करते हैं। बूढ़ी काकी के ख्यालों में पूड़ियों की तस्वीर नाचने लगी। खूब लाल लाल फूली फूली नरम नरम होगी। रूपा ने जमकर खाया होगा। कचौड़ियों में अजवाइन और इलायची की खुशबू आ रही होगी। एक पूड़ी मिलती तो जरा हाथ में लेकर देखती। क्यों न चलकर कढ़ाई के सामने ही बैठ जाऊं। पूरियां छन छन कर तैयार होगी। कढ़ाई से गरम गरम निकाल कर थाली में रखी जा रही होगी। यूं तो फूल हम घर में भी सूंघ सकते हैं, लेकिन बगीचे में उसकी बात ही कुछ और होती है। इस तरह विचार करके बूढ़ी काकी उकड़ू बैठकर हाथों के बल सरकती हुई बड़ी मुश्किल से चौखट से उतरी और धीरे धीरे रेंगती हुई कढ़ाई के पास जा बैठी। यहाँ आने पर उन्हें उतनी ही शांति मिली जितनी एक भूखे कुत्ते को खाने वाले के सामने बैठने से मिलता है। हम ये वाक्य अपने ओर से नहीं, इस बुक में ऐसा लिखा है इसलिए हम बोल रहे हैं। रूपा उस समय काम के बोझ की वजह से आपे से बाहर हो रही थी। कभी इस कोने में जाती, कभी उस कोने में जाती, कभी कढ़ाई के पास जाती, कभी भंडारा में जाती। बेचारी अकेली औरत दौड़ते दौड़ते परेशान हो रही थी। वो झुंझला भी रही थी, कूद भी रही थी, लेकिन गुस्सा जाहिर नहीं कर पा रही थी। उसे डर था कहीं पड़ोसनियां न कहने लगे कि इतने में ही उबल पड़ी। प्यास से खुद का गला सूख रहा था, गर्मी के मारे पसीने से तर बतर हो रही थी, लेकिन इतनी फुर्सत नहीं थी कि जरा पानी पी ले या पंखा से हवा कर ले। यह भी डर था कि जरा सी देर आग हटी नहीं और चीजों की लूट मची। ऐसी स्थिति में उसने बूढ़ी काकी को कढ़ाई के पास बैठे देखा तो जल गई और अपना गुस्सा रोक नहीं पाई। उसे इस बात का भी ध्यान नहीं रहा कि पड़ोसने बैठी हुई है, मन में क्या कहेंगी, आदमी सुनेंगे तो क्या कहेंगे। जिस तरह मेढक केचुए पर झपटता है, उसी तरह वह बूढ़ी काकी पर झपटी और उन्हें दोनों हाथों से झटक कर बोली, ऐसे पेट में आग लगे, पेट है कि भाड़। कोठरी में बैठते हुए क्या दम घुट रहा था। अभी मेहमानों ने नहीं खाया, भगवान को भोग नहीं लगा, तब तक धीरज नहीं रख सकी, आकर छाती पर सवार हो गई। जल जाए ऐसी जीभ, दिन भर खाती है, मैं नहीं होती तो जाने किसकी रसोई में मुंह डालती। गांव देखेगा तो कहेगा कि बुढ़िया को भरपेट खाने को नहीं मिलता, तभी तो इस तरह मुंह बाए फिरती है। डायन मर जाए तो पीछा छूटे, हमारा नाम खराब करने पर लगी है, नाक कटवा कर दम लेगी। इतना ठूसती है फिर ना जाने कहाँ भस्म हो जाता है। भला चाहती हो तो जाकर बैठो कोठरी में, जब घर वाले लोग खाने लगेंगे तब तुम्हें भी मिलेगा। तुम कोई देवी नहीं हो कि चाहे किसी के मुंह में पानी ना जाए लेकिन तुम्हारी पूजा पहले ही हो जाए। बूढ़ी काकी ने सिर उठाया, न रोई न कुछ बोली, चुपचाप रेंगती हुई अपनी कोठरी में चली गई। आवाज ऐसी कठोर थी कि दिल और दिमाग की सारी शक्ति, सारे विचार और सारा बोझ उसी ओर आकर्षित हो गए थे।
खाना तैयार हो गया था। आँगन में पतले लगाई गई। मेहमान खाने लगे। औरतें और जेवनार गीत गाना शुरू किया। मेहमानों के नाई और सेवक भी उसी मंडली के साथ लेकिन कुछ दूर हटकर खाना खाने बैठे। लेकिन सभ्यता के अनुसार जब तक सबके सब खा न ले तब तक कोई उठ नहीं सकता था। दो एक मेहमान जो पढ़े लिखे थे, सेवकों की इस तरह खाने पर झुंझला रहे थे। वे इस तरह के बंधन को बेकार की बातें समझते थे। बूढ़ी काकी अपनी कोठरी में जाकर दुख जता रही थी, मैं कहाँ से कहाँ आ गई। उन्हें रूपा पर गुस्सा नहीं आया, उन्हें तो अपनी जल्दीबाजी पर दुख हो रहा था। सच ही तो है, जब तक मेहमान खा न ले घर वाले कैसे खाएँगे। मुझसे इतनी देर भी नहीं रहा गया, सबके सामने पानी उतर गया। अब जब तक कोई बुलाने नहीं आएगा तब तक नहीं जाऊँगी। मन ही मन इस तरह का विचार कर वह बुलावे का इंतजार करने लगी। लेकिन घी के स्वाद की लालसा में ये इंतजार बहुत लंबा लग रहा था। उन्हें एक एक पल एक एक युग जैसा लग रहा था। अब पत्तल बिछ गई होगी, अब मेहमान आ गए होंगे, लोग हाथ पैर धो रहे होंगे, नाई पानी नहीं दे रहा होगा, लगता है अब लोग खाने बैठ गए होंगे, जेवनार गाया जा रहा होगा। यह विचार कर वह मन को बहलाने के लिए लेट गई। धीरे धीरे एक गीत गुनगुनाने लगी। उन्हें लगा कि मुझे गाते गाते काफ़ी देर हो गई है। क्या इतनी देर से लोग खाना ही खा रहे हैं? किसी की भी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है। लोग जरूर खा पी कर चले गए हैं, मुझे कोई बुलाने नहीं आया। इसके बाद की कहानी हम बाद में कंटिन्यू करेंगे। Bye bye, see you later.